नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News. मैं हूं पूजा रघुवीर आपके साथ। News Room में बात करेंगे एमपी की कुछ महत्वपूर्ण खबरों पर। बात करेंगे पचमढ़ी की, यानी कि सतपुड़ा की रानी पचमढ़ी में आगामी तीन दिनों तक मध्य प्रदेश की सरकार चलेगी। मध्य प्रदेश की सरकार यहाँ इसलिए चलेगी क्योंकि शिवराज कैबिनेट की जो बैठक है ये पचमढ़ी में होने वाली है। पचमढ़ी में ये बैठक का दौर जो है शुरू होगा। आज शुक्रवार की रात से पचमढ़ी शिवराज सरकार पहुँचेगी। वहीं भोपाल से शाहगंज, बरेली, सांडिया, पिपरिया होते हुए पचमढ़ी का सफ़र बस से तय किया जाएगा। छब्बीस और सत्ताईस मार्च को यहाँ पर चिंतन बैठक होगी, जिसमें चुनाव दो हज़ार तेईस में प्रदेश में दोबारा सरकार बनाने पर मंथन होगा। साथ ही प्रदेश के विकास को लेकर मंथन व रोड मैप यहाँ तैयार होगा। पचमढ़ी में वी I P movement होने से नर्मदापुरम जिला प्रशासन तैयारियों में जुट गया है। वहीं पचमढ़ी में मंत्रिमंडल की बैठक के दौरान सुरक्षा का घेरा मौजूद रहेगा। मंत्रिमंडल के सभी सदस्यों की सुरक्षा का जिम्मा डॉक्टर गुरुकरण सिंह संभालेंगे। वहीं जिला मुख्यालय के साथ ही भोपाल मुख्यालय से करीब चार सौ पुलिस जवानों को यहां तैनात किया गया है। दो अतिरिक्त ए एस पी, आठ डी एस पी सहित पुलिस अधिकारी कर्मचारी यहां तैनात रहेंगे। वहीं पचमढ़ी में बैठक प्राकृतिक वातावरण के बीच शिवराज सरकार में मंत्री मंथन करेंगे। चंबल झील के पास भारत स्काउट गाइड के सामने टेंट लगाए जा रहे हैं। कैबिनेट बैठक को लेकर तैयारियां जोरों पर है। वहीं आ, Mala Singh commissioner, collector Neeraj Kumar Singh, S P doctor Gurukaran Singh सहित पूरा प्रशासनिक अमला दो तीन दिनों से ही पचमढ़ी में है। व्यवस्थाओं में कोई चूक ना हो इसके लिए अधिकारी तैयारियों पर नज़र बनाए हुए हैं अपनी। वहीं शहर में भारी सुरक्षा के इंतजाम किए गए हैं। इसके अलावा रातों रात यहाँ सड़क भी बनाई गई है और पुताई भी की जा रही है, क्योंकि शिवराज कैबिनेट की बैठक जो है पचमढ़ी में होने जा रही है। तो करते हैं अगली खबर का। समर्थन मूल्य गेहूं बेचने वालों के लिए ये काम की खबर है। पहले पच्चीस मार्च से गेहूं खरीदी शुरू होने वाली थी, लेकिन अब अट्ठाईस मार्च और चार अप्रैल से ये खरीदी शुरू होगी। इस बार दो नए बदलाव इसमें होने जा रहे हैं। पहला, किसानों को ऑनलाइन स्लॉट बुक करना पड़ेगा। स्लॉट बुकिंग के बाद वे तीन दिन के अंदर गेहूं लेकर सेंटर पर पहुंचेंगे। दूसरा दूसरी ये कि किसानों को पूरा गेहूं एक ही बार में बेचना होगा। वहीं इंदौर उज्जैन संभाग में अट्ठाईस मार्च से ही गेहूं खरीदी जो है गेहूं की खरीदी होने लगेगी, जबकि भोपाल, जबलपुर, gwalior समेत अन्य <clears throat> संभागों में किसान चार अप्रैल से गेहूं बेच सकेंगे। गेहूं खरीदी सोमवार से शुक्रवार के बीच ही की जाएगी। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। मध्य प्रदेश में जॉब सीकर्स के लिए अच्छी खबर है। इंदौर में इस साल के अंत तक बाईस से ज़्यादा कंपनियां काम शुरू कर देंगी। ये कंपनियां करीब दस हज़ार युवाओं को रोजगार देंगी।
आ, इसमें आ, चार कंपनियों में से कुछ को सिंहासा I T park और सुपर कॉरिडोर पसंद आया है। वहीं फ्लिपकार्ट, अमेजॉन और फेसबुक से भी अपने डेटा सेंटर यहां स्थापित करने के लिए चर्चा चल रही है। वहीं M P S C D C के जी एम एस के सराफ ने बताया कि वर्तमान में एक्सेंचर, टेक महिंद्रा और परसिस्टेंस जैसी अन्य कुछ देश की टॉप I T कंपनियां इंदौर में जगह तलाश रही है। ये कंपनियां विजयनगर I T park और संगवासा I T park और सुपर कॉरिडोर पर ऑफिस के लिए जगह देख रही है। इंदौर का I T sector लगातार ग्रो कर रहा है। वहीं पिछले दो सालों में सुपर कॉरिडोर पर टी एस इंफोसिस के बाद यश टेक्नोलॉजी, इम्पैक्ट्स और क्लियर ट्रेल के साथ ही अमेरिकन कंपनी टास्कस ने भी ज़मीन पसंद कर ली है। हर सेक्टर में नौकरियां, ये कंपनियां इंदौर में जो है यहाँ पर हर सेक्टर में नौकरियां अभी मिलना आसान होगा इंदौर में। आ, वहीं ये कंपनियां इंदौर में करीब दस हज़ार सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स की भर्ती भी करेगी, जबकि करीब दो हज़ार मार्केटिंग और दो हज़ार से अधिक युवाओं को finance, accounts, management, bank office, security और एच आर में नौकरियों के अवसर मिलेंगे। हालांकि इनमें से कुछ युवाओं को कंपनियां अन्य ब्रांचेस से ट्रांसफ़र भी कर सकती है, यानी कि आने वाले समय में इंदौर जो है I T hub बन सकता है, बन ही चुका है। वहीं इतनी बड़ी बड़ी कंपनियां, यू एस की कंपनियां इंदौर में आ रही हैं, अपने लिए जगह ढूंढ रही है, तो इंदौर के युवाओं के लिए जॉब का एक बहुत ही सुनहरा अवसर ये हो सकता है। रुक करते हैं अगली खबर की ओर। बैंक से जुड़ी ये खबर काम की हो सकती है। यदि आपका कोई बैंक से जुड़ा हुआ काम है तो आज ही उसे निपटा ले, वरना चार दिन तक आप परेशान हो सकते हैं। शनिवार और रविवार को छुट्टी होने की वजह से बैंक बंद रहेंगे, तो वहीं सोमवार, मंगलवार अट्ठाईस और उनतीस मार्च को हड़ताल होने से आपके काम अटक सकते हैं। जी हाँ, केंद्र सरकार के विरोध में देश भर के दस केंद्रीय श्रमिक संगठनों एवं कई स्वतंत्र ट्रेड यूनियन बारह सूत्रीय मांगों को लेकर हड़ताल पर रहेंगे। इसमें बैंक, बीमा, राज्य, केंद्र, बी एस एन एल, आयकर, पोस्ट ऑफिस, कोयला रक्षा, आशा, उषा, आंगनबाड़ी, मध्याह्न भोजन कर्मी, मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव, खेत खदान, भवन निर्माण एवं अन्य संस्थानों में कार्यरत ट्रेड यूनियन के कर्मचारी शामिल हैं। हड़ताल से सबसे अधिक बैंक प्रभावित रहेंगे, वहीं कर्मचारी, क्योंकि कर्मचारी इस हड़ताल में शामिल होंगे, जबकि अधिकारियों के संगठनों ने भी हड़ताल को समर्थन दिया है। ऐसे में भले ही बैंक खुल जाए लेकिन कामकाज अटक सकते हैं। राजधानी में भोपाल में कम से कम जो है तीन तीन सौ ब्रांच है बैंक की है, वहीं दो दिन तक ये ब्रांचेस जो है बंद रहेगी। सोमवार मंगलवार को कई ब्रांच खुलेंगी ज़रूर, लेकिन कर्मचारी नहीं रहेंगे, इस कारण कामकाज अटकेगा। वहीं मध्य प्रदेश बैंक एम्प्लॉयज़ एसोसिएशन के महासचिव वी के शर्मा ने बताया, All India Employees Association, All India Bank Officers Association एवं Bank Employees Federation of India ने केंद्रीय श्रमिक संगठनों की मांगों का समर्थन करते हुए और बैंक कर्मियों एवं बैंकिंग उद्योग की मांगों के निराकरण के लिए अट्ठाईस और उनतीस मार्च को राष्ट्रव्यापी बैंक हड़ताल का आह्वान किया है।
वहीं हड़ताल के पूर्व हड़ताल के पूर्व हड़ताल पर जा रहे तीनों संगठनों की स्थानीय इकाई शुक्रवार को प्रदर्शन करेगी। ये प्रदर्शन UCO bank zonal office Arera Hills Bhopal के सामने होगा। यानी कि आपका जो भी बैंक का काम है उसे जल्द ही निपटाना ही चाहिए, क्योंकि आने वाले चार दिनों तक जो है बैंक में काम नहीं होगा, बंद रहेगी, क्योंकि कर्मचारी जो है वो हड़ताल पर है। ये थी कुछ महत्वपूर्ण खबरें। बाकी खबरों के लिए आप बने रहें MP News के साथ। नमस्कार।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel M P news T V. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।